दोस्तों, आज की कहानी है world famous drink Coca Cola और उसके वर्ल्ड पॉलिटिक्स के साथ संबंधों की। आज हम देखेंगे कि आखिर कैसे पानी के बाद सबसे ज़्यादा पिया जाने वाला यह ड्रिंक 20वीं सदी की अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में फंस कर रह गया। 1886 में अटलांटा में जन्मी यह कंपनी जो दुनिया भर में फैली और इसके ड्रिंक्स आज भारत के छोटे से छोटे गांव में भी मिल जाएंगे, आखिर क्यों वो Cuba और North Korea जैसे देशों में आज भी बेची नहीं जा सकती। मज़ेदार बात तो ये है कि अमेरिका के पास स्थित Cuba उन चंद देशों में था जहां coca cola ने 1906 के बाद अपनी पहली ओवरसीज फैक्ट्री खोली थी। लेकिन 1962 में कुछ ऐसा हुआ कि अचानक coca cola को Cuba छोड़कर जाना पड़ा और तब से लेकर आज तक वहां coca cola banned है। जिस तरह से मैनचेस्टर क्लोथ ब्रिटिश इंपीरियलिज्म का सिंबल बना, वैसे ही coca cola आखिर क्यों अमेरिकन इंपीरियलिज्म का सिंबल बन गया। आज हम इन्हीं सब सवालों पर चर्चा करेंगे और जानेंगे coca cola के इस अनसुने और अनकहे इतिहास को। हम समझेंगे कि क्यों और कैसे coca cola पर सिर्फ दो देशों में लगे ये बैन्स 20वीं सदी के अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक समीकरणों से जुड़े हुए हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आदर्श और स्वागत है आपका studyiq में। दोस्तों, कहानी की शुरुआत होती है 1886 अटलांटा में, जो अमेरिका के जॉर्जिया की राजधानी है। Local pharmacist doctor John Stith Pemberton ने एक सीरप प्रोड्यूस किया जिससे फेमस coca cola drink बनी। देखते ही देखते ये पहले अमेरिका, फिर यूरोप और फिर पूरी दुनिया में फैलने लगी। इस ड्रिंक को असल बूस्ट मिला वर्ल्ड वॉर II के दौरान, जब coca cola को ओवरसीज अमेरिकन ट्रूप्स में बांटा जाने लगा। वॉर के वक्त दुनिया भर में coca cola के 60 से ज़्यादा बॉटलिंग प्लांट्स थे। कहते हैं कि coca cola वॉर के वक्त अमेरिकन पैट्रियटिज्म का सिंबल बन गया और शुगर राशनिंग से इसे एग्जेम्प्ट भी किया गया। 1953 में अमेरिकन प्रेसिडेंट बने ड्वाइट आइज़नहावर तब यूरोप में अलाइड फोर्स के सुप्रीम कमांडर थे और वो coca cola के बड़े प्रशंसक थे। उन्होंने इंश्योर किया कि ये ड्रिंक नॉर्थ अफ्रीका तक पहुंचे। इसके अलावा उन्होंने ही ये drink top Soviet general Georgy Zhukov को भी पिलाई। कहते हैं कि जोसेफ स्टालिन coca cola को वेस्टर्न इंपीरियलिज्म का सिंबल मानते थे और इसलिए उन्होंने इस ड्रिंक के कंजम्पशन को रेस्ट्रिक्ट किया। इसलिए ज़ुकोव ने कंपनी को स्पेशल रिक्वेस्ट की कि वो coke का एक कलरलेस वर्जन बनाए जिसे व्हाइट coke के नाम से जाना गया। लेकिन इसी दौर में coca cola कई तरह के ऑपोजिशंस और बदनामियां भी झेल रही थी। 1950s में फ्रेंच कम्युनिस्ट ने कोका कोलोनाइजेशन नाम का टर्म कॉइन किया और coca cola के कई ट्रक्स पर अटैक्स किए। कोल्ड वॉर के वक्त coca cola कैपिटलिज्म का सिंबल बन गया जिसके खिलाफ कम्युनिस्ट खड़े थे, वो चाहे किसी भी देश में हो। इससे साफ है कि coca cola एक सीरियस कम्युनिस्ट ऑपोजिशन झेल रही थी। खैर, अब चलते हैं Cuba की ओर और समझते हैं कि वहां इस पर बैन्स क्यों लगे।
Cuba में coca cola का प्रोडक्शन 1906 में शुरू हुआ और उसका बिजनेस बढ़ता रहा, लेकिन रशियन रिवॉल्यूशन और चाइनीज रिवॉल्यूशन से इंस्पायर होकर Cuba में भी कम्युनिज्म अपनी पकड़ मजबूत करने लगा। 1952 में क्यूबन कम्युनिस्ट रिवॉल्यूशन के hero Fidel Castro student politics से बाहर निकल नेशनल पॉलिटिक्स में अपनी पकड़ मजबूत कर रहे थे। पर 1952 में ही अमेरिकन सपोर्ट से फुलगेंसियो बटिस्टा Cuba के डिक्टेटर बन गए। फाइडल कैस्ट्रो के नेतृत्व में कम्युनिस्टों ने बटिस्टा का पुरजोर विरोध किया और वायलेंट रिवॉल्यूशन की बात हुई। कैस्ट्रो जेल में डाल दिए गए, लेकिन 1955 में वो रिहा हुए और ये बटिस्टा की सबसे बड़ी गलती साबित हुई। रिहा होते ही कैस्ट्रो ने बटिस्टा के खिलाफ गुरिल्ला वॉरफेयर छेड़ दिया और बटिस्टा को देश से खदेड़ दिया। क्यूबन कम्युनिस्ट रिवॉल्यूशन सक्सेसफुल हुआ और 1959 में फाइडल कैस्ट्रो Cuba के प्रधानमंत्री बने। वैसे तो दौर था कोल्ड वॉर का और अमेरिका और सोवियत यूनियन के नेतृत्व में वेस्टर्न और ईस्टर्न ब्लॉक्स का फॉर्मेशन हो रहा था, लेकिन आइडियोलॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट के बावजूद अमेरिका ने कैस्ट्रो की क्यूबन गवर्नमेंट को 1959 में रिकग्निशन दिया। लेकिन ये ज़्यादा दिन चलने वाला नहीं था। मार्क्सिस्ट आइडियोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए कैस्ट्रो देश से हर प्राइवेट कंपनी का नेशनलाइजेशन कर रहे थे और उन्हें गवर्नमेंट कंट्रोल में ला रहे थे। अमेरिकन कंपनीज के साथ भी यही होना था, जिससे अमेरिका नाराज था। ऊपर से अपनी टेरिटरी के नज़दीक कम्युनिस्ट Cuba के साथ सोवियत के सपोर्ट को लेकर अमेरिका ऑलरेडी डरा हुआ था। Cuba और सोवियत के रिश्ते मजबूत होने लगे और 1961 में अमेरिका ने Cuba को दी हुई मान्यता वापस ले ली। कहते हैं कि 1961 में CIA ने बटिस्टा सपोर्टेड क्यूबन एग्जाइल्स की मदद से Cuba में अटैक करवाया। ये event Bay of Pigs invasion नाम से जाना गया, जिसे कैस्ट्रो गवर्नमेंट ने रौंद दिया। जब दुनिया के सामने बे ऑफ पिग्स में अमेरिकन रोल की रिपोर्ट सामने आई तो Cuba और अमेरिका के बीच के रिश्ते और ज़्यादा खराब हुए। 1962 में अमेरिका को पता चला कि बे ऑफ पिग्स के रिएक्शन में कैस्ट्रो सरकार सोवियत को न्यूक्लियर मिसाइल्स के बेसिस बनाने की परमिशन दे रही है। अमेरिका ने Cuba पर नेवल ब्लॉकेट्स लगाए और जन्म हुआ 13 दिन लंबे चले क्यूबन मिसाइल क्राइसिस का। ये कोल्ड वॉर की एक ऐसी घटना थी जिसे पूरी दुनिया में खौफ का माहौल बना दिया था। लग रहा था कि जल्द ही वर्ल्ड वॉर 3 की शुरुआत होगी, हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, पर यह सब coca cola के लिए भारी पड़ा। 1962 में क्यूबन गवर्नमेंट द्वारा coca cola पर गवर्नमेंट कंट्रोल की चर्चाएं तेज हुई और coca cola Cuba छोड़कर चली गई। साथ में अमेरिकन गवर्नमेंट ने भी Cuba पर इकोनॉमिक और ट्रेड सैंक्शंस लगाने शुरू किए। इसके चलते भी कई अमेरिकन कंपनीज को Cuba छोड़ना पड़ा, यानी कि Cuba में coca cola पर बैन दो तरफ से लगा, एक Cuba की तरफ से और दूसरा खुद अमेरिका की तरफ से।
अब बात करते हैं North Korea की। कहानी की शुरुआत होती है 1945 में। वर्ल्ड वॉर II खत्म हुआ और जापानीज कंट्रोल्ड कोरियन पेनिनसुला का कंट्रोल जर्मनी की तरह सोवियत और यूएस के बीच बंट गया। सोवियत सपोर्टेड North Korea का नेतृत्व कर रहे थे किम सेकेंड सुंग, जिन्होंने 1948 में North Korea की सत्ता संभाली। उनका एम था नॉर्थ और साउथ कोरिया को यूनाइट करना, जिसके लिए उन्होंने 1950 में साउथ कोरिया को इन्वेड किया। साउथ कोरिया के साथ यूएस और नॉर्थ के साथ चाइनीज और सोवियत सपोर्ट के चलते 1953 में ये वॉर खत्म हुआ और ना North Korea की जीत हुई और ना ही साउथ कोरिया की। लेकिन अमेरिका ने कम्युनिस्ट North Korea पर भी कई इकोनॉमिक और ट्रेड सैंक्शंस लगा दिए, जिसके चलते वहां पर कोका कोला तो क्या, बाकी की अमेरिकन कंपनीज भी बिजनेसेस नहीं कर सकती। आज भी अमेरिका और North Korea राइवल्स हैं और सैंक्शंस जारी हैं। तो कुल मिलाकर बात यह है कि कोका कोला पर इन देशों में बैन कोल्ड वॉर पॉलिटिक्स और लिबरलिज्म और कम्युनिज्म के बीच हुए आइडियोलॉजिकल बैटल्स का नतीजा है। एक तरफ कोरिया और क्यूबा में कोका कोला को अमेरिकन इंपीरियलिज्म का प्रतीक बताकर उस पर बैन लगे, तो दूसरी तरफ अमेरिका ने इन देशों पर अपने सैंक्शन से इंश्योर किया कि ये बैन चलता रहे। दोस्तों, a history of the world in six glasses के ऑथर टॉम स्टैंडिच कहते हैं कि कोका कोला के इस इतिहास के चलते वो एक अमेरिकन सिंबल बन गया, इसलिए वो कोका कोला को कैपिटलिज्म इन अ बॉटल बताते हैं। कोल्ड वॉर के खत्म होने के बाद भी ये पॉलिटिक्स दुनिया के कई इवेंट्स में दिखी। 1989 में जब बर्लिन वॉल गिरा दी गई और जर्मनी को यूनाइट किया गया, तब ईस्टर्न जर्मनी या सोवियत सपोर्टेड जर्मनी में कोका कोला की बॉटल्स खूब बिके और कोका कोला फ्रीडम का सिंबल बना। 2003 में जब थाईलैंड में इराक इन्वेजन के खिलाफ प्रोटेस्ट हुए, तब प्रोटेस्टर्स ने कोका कोला बॉटल्स को सड़कों में फेंक कर अमेरिका के खिलाफ गुस्सा व्यक्त किया। मिडिल ईस्ट में भी 1968 से 1991 के बीच कोका कोला ने काफ़ी स्ट्रगल्स देखे, जब अरब लीग ने उस पर कई बॉयकॉट्स इंट्रोड्यूस किए। ये कोका कोला के इसराइल के साथ बिजनेस के रिएक्शन में था। 2012 में ईरान के प्रेसिडेंट महमूद अहमदीनेजाद ने भी इसे बैन करने का थ्रेट दिया, जो यूएस ईरान राइवलरी को सिंबलाइज करता है। उसी दौरान वेनेजुएला के कम्युनिस्ट लीडर ह्यूगो शावेज ने भी लोगों से कोका कोला को बॉयकॉट करने की रिक्वेस्ट की। तो दोस्तों, ये थी कोका कोला और उसके वर्ल्ड पॉलिटिक्स के साथ कनेक्शन की कहानी। इस पूरे मुद्दे को लेकर आपका क्या ओपिनियन है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आज के वीडियो के लिए इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।